हेंडरी आराम हो गया है तो कुछ मदद करो आंटी रूबी और स्टीव बस आते ही होंगे उनको हमारे घर आने की क्या ज़रूरत है और आंटी रूबी हर साल मुझे सिर्फ मोजे देती है मुझे पता है क्योंकि तुम स्टीव के साथ ढंक से पेश नहीं आते इसलिए स्टीव एक नमबर का है बताओ मैं क्यों चिर्दा हूं स्टीव से यह है मेरा घर और यह स्टीव का घर यह मेरा सुविंग पूल और यह स्टीव का अब समझ में आया एंडरी चलो माम की मदद कर पांडरी लूए же गभेरत्योए तोर लूअ तक मुझे कर से थेइए तोर यह है कष्चा मैं ने रुफ Annこれは इस है आता है एंडरी आता है अपांडरी लगेए तोरुआ कैंव एंडरी खेंडरी लुवां पकल स्टीव खेंडरीणिए कितना गंदा है गरीब उसे ऐसे बात नहीं करते जाओ और सारे तौफे उसे क्रिस्मस ट्री के नीचे रख दो और ये सब तुम्हारे लिए हैं बच्चो मुझे क्रिस्मस के लिए मिल रही एक पेंट गान अच्छा मुझे भी वही मिल रही है और बूम बूम बेशो मुझे भी और ये तो सिर्फ मम्मी की तरफ से है सेंटा की तरफ से कुछ और मिलेगा हाँ अगर मुझे देने के बाद कुछ बचातो बच्चों जाओ बहार जाकर खेलो और सबसे बड़ा स्नूमैन बनाओ ओके देख बेलूजा मैं जीत रहा हूँ हाँ अच्छा बच्चु मुझसे होश्यारी हाँ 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 होगा यह एक स्नूमान नहीं है हाँ स्नूमैन के पंख नहीं होते है हाँ हाँ अब यह दिख रहा है स्नूमैन की तरहा रुग जा यह मेरा भाई है तुम कितने अच्छी हो हैंडरी तु इसे सिफ मैं ही तोड़ूंगा मेरा वाला सब से बड़ा है नहीं मेरा बड़ा है मेरा बड़ा है मैं फसा हुआ हूँ नहीं मैं तुस्ते ज्यादा फस गया हूँ नहीं मैं ज्यादा फसा हुआ हूँ मौौ। पीटो कितना संदर है मैंने अपने हातों से बनाया है और मैंने अपने लिए खास बनवाया है मौमा मैं यह पूछना भूल गया कि सेंटा कब आने वाले है बहुत जल्दाएंगे पीटा काश वू भी अभी आ जाए हाँ फिर तु और तेरा भाई मू लटका कर देखना मेरे सारे तोफे क्रिस्मस के दिन मांगना नहीं देना चाहिए चुपकर मच्छर अगर तुम मेरी हर बात मानोगे तो मैं तुम्हें अपनी पेंट गन दे सकता हूँ क्या कहना है बड़ाया मेरे पास अपनी गन होगी चल हट कुछ देर वे सब कुछ पता चल जाएगा बच्चू हाहाहा हाहाह हाह हाह हुप दो हाह प्याव हぁ हाह हुप ही हुप हुप यही होगी मेरी फेवरिट पेंट गन मेरी क्रिस्मास टी क्या मॉमा प्लीज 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 क्या आप मेरी हेल्प करेंगे मुझे अडवाइस देंगे वो क्या है ना कि मेरा एक सडू पकाव छोटा भाई है बोरिंग डाकने वाले मम्मी पापा है जो जब देखो तब मुझे सिर्फ होमवर्क करने को कहते रहते हैं तो मैं यह जाना चाहता था कि एक रॉक स्टार बने के लिए आपको क्या करना पड़ा तैंक यू डियर रॉक स्टार आपका सबसे बड़ा फैन है निरी अब्रश करने का टाइम हो गया बच्चों एक और बात, क्या रॉक स्टार को भी ब्रश करना पड़ता है सोने का टाइम हो गया बच्चों तुम तो पहले ही सोने चले के तब यह ठीक है ना हाँ मम्मी बस थोरी नेंद आ रही है क्या तुमने ब्रश किया हाँ सुबही किया था गुट नाइट हेंड्रे बाइ हैंड्रे यह ममी तुमने कुछ गिरा दिया हैंड्री यह मेरा है क्यों तुमने कोई चिठ्थी लिखी हैं हैंड्री मैं कुछ भी करू उससे तुमें क्या बोरिंग कर दू हेंड्री हमारे बैंड को तोड़ फोड पर्फरमेंस देने का मौका मिल गया है कुल कहां मेरे दादा जी की बर्थडे पार्टी में वाँ यह तो बहुत कूल है पर क्या उन्हें हमारा बैंड पसंद है पसंद नहीं यह तो पसंद करने लगेंगे नो टेंचन अच्छा तो इस भूंदू हेंड्री के बैंड को अपना पहला शो मिला है और उनके पास उनका मेंड सिंगर ही नहीं है आँ मजा आएगा हाँ तो मैं कह रही थी कि अगर इसको इससे माइनस कर दे तो आज रात को मेरे घर पर बैंड प्रैक्टिस ठीक है हाँ मैं आज रा नहीं आ सकता तो नहीं आ सकते हैं प्लीज में एंड्री बखबख कर रहा है हैंड्री क्लास के बाहर जाओ और मैं तो बाहर अभी यह आज को बैंड प्रैक्टिस में नहीं आ सकता क्योंकि उसे बहुत बड़ी बीमारी हो गई है इसका मतलब उसे जल्दी सोना होगा और गाना गाना बंद करना होगा सच में बेचारा हेंडरी ओ बहुत बड़ी बीमारी है पता नहीं कब ठीक हो पाएगा वो मेरी दादा जी के कुंडूं की नया मेंट सिंगर सच में और नहीं तो क्या मैं हूना है और हैंडरी नहीं चाहता कि उसकी बीमारी के बारे में किसी को पता चले तो अपना मुँ बंद रखना समझाई तुम यहां हो राफ मैं आज रात प्रैक्टिस के लिए ने आ से तक क्योंकि हैंडरी है म मुझे सब पता है कुल लेकिन बद्रे वाले दिन में जरूर आऊंगा प्रामेस पता है एंडरी सब कुछ साफ साफ देखा है मैंने अपने नए में सिंगर से मिलो लेकिन कौन मैं गदो बैंट प्रैक्टिस ठीक छे बजे शुरू हो जाएगी मेरे ट्री हाउस पर और एक मिनिट के भी देरी मुझे पसंद नहीं ठंद रखो दोस्तों मैं बताता हूं जो जो से म्यूजिक सुनते हुए मस्ती करने का मजाई कुछ और है जल्दी करो है या फिर कंप्यूटर गेम्स खेलने का है वो तो राल्फ जैसा लग रहा था पर नहीं हो सकता राल्फ मार्गरिट के ट्री हाउस में चोरीची पर क्यों जाएगा और पता नहीं कब कहेंगे लोग मुझे हेन्री राजा लगता है आज से मैं सिर्फ होमबकी करता रहूंगा मॉमे क्या आज मेरे लिए कोई चिट्टी आई है नहीं तो क्या आज मेरे लिए कोई चीदी आई है ममी? नहीं, क्यों? कि लोगे लोगे डीदा है यूँ करत दोfire झाल इवाओ । हीाँ हुआ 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 रनी आंग करने हैं। प्रॉकर रचना है। थेह। थेह। हैंग्री रचीकरत वह से रचीकरहें। हैंग हैंग्री मैं यहा है विए प्ष। श्च। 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 मुझे पता है तुम जा सोच रहे हो ये सब शिर्फ ए पीज़ा के लिए ही हाँ वै हाँ श्टांग, कौन तो मैं सुन लेंगी और फिर कोई पीजा नहीं मिलेगा गोल्डन गेट गार्डन सेंडर के पीजा सबसे बढ़िया होते हैं इतना सारा चीज और वाखी चीजे तो पता नहीं अब क्या करी अगर वो अभी ऐसा करती है तो फिर मुझे भी कुछ करना पड़ेगा ओए नकचड़ी ए नकचड़ी किसे कह रहे हो मतलब श्ष् एक मिनिट रुको मुझे एक लफंगे से निपटने दो इसका क्या मतलब है श्ष् पता है नहीं रोक सकता पर वैसे जब तो मैं पता है तो मुझे नहीं रोक सकते तो मैं क्यों रूकूं और करो बात जीत पयर कोई लफंगर मुझे चुप होने के लिए के लिए मेरे अधिकार है और मेरे गार्डन मेरे अधिकार स्एधाए उसका कोई अधिकार humor कराई हो गया कि उसे बताइके उसका कोई अधिकार नहीं को तो तो तुम यहां हो मिस्टर मेरे कादिन IN NeighON मुझे क्या squall ने ये बताने का हग तो में नहीं? हां, मुझे पता है, मैं तुम्हें रोक नहीं सकता. वो भी मेरे बैक गारदन में. Mr Bossy मदलब Mr Bossy के अकांट्स कर रही है. हमें शान्त रहने से pizza मिलेगा. काउन सा पीज़ा? एक गोल्डन गेट, गार्डन सेंडर का पीज़ा. सच में? ठीक है फिर, क्या कीमत होगी इसकी? इसकी क्या कीमत होगी? मेरे चुप रहने की कीमत, ताके तुम्हें तुम्हारा पीज़ा मिल जाए. तुम्हारे पीज़ा का आधा? क्या? हाँ, ठीक है. सौदा पका. और हेंरी? क्या? शांती से बात बनती है, समझे? ओ, हाँ. हलो? हलो, हेंरी? हलो? हेंरी? क्या हो रहा है? कुछ नहीं, डाड. हम बस चुप बेटे हैं, ताकि मॉम काम कर सके. बढ़िया, वैसे मैंने इसी बात के लिए फोन किया था. क्या? यही कि तुम शांत हो या नहीं, ताकि तुम पीज़ा पा सको. मैं? शांत हो या नहीं? हाँ, हाँ, मैं शांत हूँ. मुझे कैसे पता चलेगा? क्या मतलब आपको केसे बदा चलेगा? मैं मौम को तुईर ना बूच सकता हूँ. तो फेर पीटर को फॉन दो. सच में? आपको पीटर से बात करनी है? हाँ, मैं होल्ड करता हूँ. क्या मैं उबर जीनियस से बात कर रहा हूँ, जिसने उबर हूमवर्क एप बनाया है? हाँ, बिल्गल सही. काम कैसा चल रहा है, उबर ब्राइन? बढ़िया से भी बहुत बढ़िया चल रहा है. हमें काम की धेर सारी बुकिंग्स मिल रही है. बलकि अभी तुम्हारे पास उबस कुछी दिर में पैकेज पहुचते ही होंगे. बस अभी. कोई बात नहीं, मॉम. मैं खुलता हूँ. अच्छा, ठीक है? सब कुछ ठीक है न, हेंडरी? हाँ, सब कुछ ठीक है, मॉम. और पीटा तो ठीक है न, क्योंकि आज उसे बहुत सारा होमवक मिला है. हाँ, वो भी ठीक है. मैं उसी की मदद करने जा रहा हूँ. कितनी प्यारी बात है. मुझे बहुत अच्छा लगता है जब तुम दोनों मिल जुल कर काम करते हूँ. मुझे भी. तुम बिल्कुल सही बोल रहे थे. पार्सल में कम से कम 20 होमवक की बुकिंग मिली है. ओ हाँ, अभी तो और भी आएंगे. क्या, आज रात? ओ हाँ, और हमें सब की तरफ से 5 स्टार्स मिल रहे हैं. हाँ, बढ़िया. रुको, उन्हें अभी तक अमने होमवक नहीं मिले. पता है, उन्हें नहीं मिल रहे हैं, पर हमारे एप का बोल बाल रहा हैं, हेंडरी. कुल. कर मिलते हैं. क्या, अभी सब कुछ ठीक है, हेंडरी? ओ हाँ, सब ठीक है. चिंता मत करो, मॉम. काम कैसा चल रहा है, कीड़े? मेरा मतलब काम कैसा चल रहा है, हापी होमवक हेलपर? वैसे, मैंने इतना काम कर लिया है, बस ये वाले बचे हैं. और ये भी. ओ, नहीं, वो तम्हें कली करूँगा. यानि आज रात, पीडर? नहीं, मतलब कली करूँगा. मेरा सोना भी ज़रूरी है. नहीं, मतलब आज रात. ओ, नहीं, मैं. ओ, शायद मैंने तुम्हें डेडलाइन के बार में नहीं बताया था. कौनसी डेडलाइन? सबसे ज्यादा गर्ल्स्टार्स कमाने की डेडलाइन. ओ, वो वाला. नहीं, तुमने मुझे नहीं बताया था, हेंड्री. शायद भूल गया. वैसे डेडलाइन है. आज आधी रात तक. क्या? आज आधी रात तक? हाँ, आज आधी रात तक. वरना... वरना क्या, हेंड्री? वरना सारे गोल्ड स्टार्स भूल जाओ. आज आधी रात तक. हेंड्री, तेरा हुमवग करने का समय हो गया है, कीड़े. मुझे कीड़ा मकव. यद्भग आधी रात हो चुकी है. हाँ, तेरा काम खतम करने का समय. यहाँ पर चल क्या राह है, हेंड्री? मैं उड़ गया, क्यूकि पीटर के कमरे के लाइट चालू थी. ओ, बिचारा मेरा बच्चा, देर रात तक काम कर रहा होगा. शायद. तुम क्या कर रहे हो, हेंड्री? मैंने सोचाईने यहां से हटा दू. क्यूकि जब वो सोकर उठेगा, तो वो हुमब की चिंता नहीं करेगा. ठीक किया ना? कभी-कभी ना, हेंड्री? कभी-कभी क्या, मॉम? कभी-कभी, हेंड्री, मुझे लगता है कि तुम... हाँ-हाँ, पता है, थपड़ खाने वाले काम करता हूँ. मैं तो कहने वाली थी कि बहुत प्यारे हो. अब क्या करूंगा? अभी तो आधी रात हुई है, किसी को मदद के लिए बुड़ा भी नहीं सकता. हमारी फाइस्टार रेटिंग चली जाएगी, ये तो बहुत पुरा होगा. फैंक, तुम मदद करना चाहोगे क्या? अब एक ही रास्ता बचा है. आज की रात बहुत लंबी होगी. कुछ नहीं का स्क्वेर रूट कुछ तो होगा, तो बताओ तुम्हें स्क्वेर रूट कहां से मिलेगा? कहां से लाते हैं ये सब सवाल?